सो गाइस क्या आप अपने कैमरे को अपग्रेड करना चाहते हैं, जिसमें मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप मिररलेस कैमरे की तरफ़ जाएँ, क्योंकि ये कैमरा हाई रिजोल्यूशन के साथ साथ कई advance feature like real time auto focus, high F P S, menu face detection, F point जैसे कई एडवांस फीचर यहाँ देखने को मिल जाते हैं। सो डोंट वरी, आज के इस वीडियो में आपकी सारी बातों का ध्यान रखते हुए लिस्ट में टॉप थ्री मिररलेस कैमरे को लिया गया है। बजट यहाँ फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ से एट्टी थाउजेंड रुपीज़ रखा गया है। लिटरली काफ़ी डीप रिसर्च के बाद इन्हें लिस्ट में लिया गया है, तो वीडियो में एंड तक बने रहना। और हाँ, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। सो गाइज, लिस्ट में नंबर थ्री पे कैनन की तरफ से एम फिफ्टी मार्क टू देखने को मिलता है। अभी आपको पता होगा कि कैनन काफ़ी अच्छा ब्रांड है और ये मिररलेस कैमरा फिफ्टी थाउजेंड की प्राइस रेंज में one of the best camera है। डिज़ाइन आप देख ही सकते हैं, प्रीमियम फील के साथ साथ काफ़ी लाइट वेट बनाया गया है। मतलब नॉर्मली जो कैमरे होते हैं वो काफ़ी हैवी वेट के साथ आते हैं और शूट करते टाइम काफ़ी प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं, लेकिन इसमें ऐसा नहीं है। इजीली आप फेस कैम वीडियो, ब्लॉगिंग और शूटिंग कर सकते हैं। स्पेसिफिकेशन की बात करें तो 24 मेगापिक्सल का कैमरा यहाँ देखने को मिल जाता है, जो थ्री एक्स ऑप्टिकल जूम के साथ आता है। और यहाँ आपको डिजिटल इमेज स्टेबलाइजेशन देखने को मिल जाती है, जिसमें काफ़ी स्मूथ वीडियो क्वालिटी देखने को मिल जाएगी। वीडियो क्वालिटी में ये कैमरा 4K रिकॉर्डिंग 25 टू 30 FPS और फुल एच डी रिकॉर्डिंग 50 टू 60 FPS तक रिकॉर्ड कर सकता है। सो ये एडवांस फीचर्स हैं। बाकी कई advance features like aperture mode, focal length, optical sensor and stabilization जैसे कई फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। बॉक्स में आपको 15 to 45 M M lens, battery charger, strap and battery pack देखने को मिल जाएगा। यहाँ आपको मेमोरी कार्ड देखने को नहीं मिलेगा, उसको आपको अलग से परचेज करना पड़ेगा। अब बात करें इसकी प्राइस की तो अराउंड फिफ्टी सिक्स थाउजेंड रुपीज़ में ये आपको अमेज़ोन पर देखने को मिल जाएगा। सो गाइज, फिफ्टी थाउजेंड की प्राइस रेंज में अगर आपको हाईली एडवांस मिररलेस कैमरा चाहिए तो आप इसे कंसिडर कर सकते हैं। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दी गई है, जहां से आप इसे इजीली चेकआउट कर सकते हैं। अब गाइज, नंबर टू पे आने वाला कैमरा निकॉन की तरफ से जेड फिफ्टी देखने को मिलता है। बता दूं कि निकॉन भी हाईली ब्रांड्स में से एक है एंड ये मिररलेस कैमरा टू लेंसेज के साथ आता है। इसमें first sixteen to fifty M M and second fifteen to two fifty M M देखने को मिलता है। सो ये काफ़ी बड़ी बात है, मतलब वीडियोस के साथ साथ इमेज फोटोग्राफी भी काफ़ी हाई लेवल तक कर सकते हैं। डिज़ाइन आप देख ही सकते हैं, अच्छी खासी हैंड ग्रिप के साथ साथ प्रीमियम फील यहाँ देखने को मिलती है। यहाँ पर आपको 20.9 मेगापिक्सल का कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें फ़ोटोज़ एंड वीडियोज़ को लो लाइट में काफ़ी इजीली शूट कर सकते हैं। बाकी स्पेशल फीचर में आप in camera trimming, electronic view finder, time lapse, eye catching, unique mode filters जैसे कई एडवांस फीचर्स यहाँ देखने को मिल जाएंगे। अब दोस्तों बात करें इसके वीडियो क्वालिटी की तो फोर के रिकॉर्डिंग थर्टी एफ and ten eighty पे सिक्सटी एफ़ तक रिकॉर्ड कर सकता है। बाकी स्लो मोशन में ये camera full H D one twenty F P S तक रिकॉर्ड कर सकता है। बात करें इसकी प्राइस की तो ये किट लेंस के साथ पड़ेगा अराउंड सेवेंटी टू थाउज़ेंड लेकिन अगर आपको डबल लेंस के साथ चाहिए तो थोड़ा ज़्यादा पे करना पड़ेगा। इसकी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, वहाँ से आप इजीली चेकआउट कर सकते हैं। गाइस लिस्ट में नंबर वन पे आने वाला कैमरा सोनी की तरफ़ से अल्फ़ा सिक्सटी फोर हंड्रेड एल देखने को मिलता है। बता दूँ कि सोनी हाईटेक ब्रांड्स में से एक है एंड ये मिररलेस कैमरा लिटरली काफ़ी एडवांस कैमरा है। डिज़ाइन आप देख ही सकते हैं, एकदम लाइट वेट एंड कॉम्पैक्ट सा है। ये कैमरा प्रीमियम बिल्ड क्वालिटी के साथ आता है। यहाँ पर आपको 16 to 50 mm power zoom lens देखने को मिलता है, जो कि अब तक मैंने जितने भी कैमरे बताए उनमें ये नहीं आता। मतलब जूम आउट और जूम इन इजीली आप वन बटन से कंट्रोल कर सकते हैं। बाकी 24 मेगापिक्सल का यहाँ आपको सेंसर देखने को मिलता है, जो कि high quality light sensitive photos and videos capture करता है। इसके साथ साथ ही यहाँ कई advance features like real time auto focus, APS-C sensors, 425 face detection, contrast points, accurate subject tracking जैसे कई डिफरेंट फीचर्स यहाँ देखने को मिल जाएँगे। अब दोस्तों बात करें इसकी वीडियो क्वालिटी की तो ये कैमरा 4K recording 30 FPS and 1080 60 FPS तक रिकॉर्ड कर सकता है, जिसमें स्टेबलाइजेशन काफ़ी स्मूथ देखने को मिलता है। स्लो मोशन में ये कैमरा 120 FPS तक रिकॉर्ड कर सकता है। अब बात करें इसकी प्राइस की तो ये कैमरा अराउंड एट्टी थाउज़ेंड रुपीज़ में अमेज़न पर देखने को मिल जाएगा। सो गाइज इस प्राइस रेंज में आपको हाईली एडवांस कैमरा चाहिए तो आप इस मिररलेस कैमरा को ले सकते हैं, जिसकी लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखी है।